प्रेंड्स अगर आपको भी फेश्यल गेर की प्रॉब्लम है यानि जैसे किया हम देकते है कि बहुत लीजिस को यहाँ पर चैरपी जगा पर बाल होते हैं बहुत लोकर अपरन बहुत जादा होते हैं यहां पर भी बाल होते हैं तो डाफनीच अपनीच यह वी दो आप के लिए आज की वीडीओ मैं का शेर एंड मूब आन करते हैं वीडियो की तरह एंड वीडियो अच्छा लगे देखने की बाग तो आप लाएके शेयर भी कर सकते हैं तुशली फ्रेंट देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना है फ्रेंट इसको बनाने के लिए आपको जरूत हो गयों के आटीगी तो फ्रेंट गयो इसको आप कहीं भी अप्लाइ कर सकते हैं आपके हाथों पे वाल है तो आप वह भी इससे रिमूफ कर सकते हैं आपके पैरों पे बाल हैं तो वही चीज है हमारी जितनी भी होम रेमेडि़ी होती है 100% वरकिं होती हैं लेकि फ्रेंट इसको बिज़ेट की बात करें तो ऐसा नहीं है मैं आपको बिल्कुल स्टार्टिक में किलियर कर दूं अगर यह सोचके वीडियो देख रहे हैं कि आज आप लगाएंगे और कल आपके जो रिमूफ हो जाएंग तो आसा बिल्कुल नहीं होता चीजों को कॉंटिवसली दीर दीर करना होता है और खासकर के जितनी हमारी होम रामेडिस होती है इनकी रिजल्ट अगर आपको देखने हैं तो कंटिनुसली आपको टायम देना पड़ेगा तभी आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया तो सिंपल आपने ही हापर ले लेना है यहां का आठा इसमें हम मिस करेंगे तो टमाटो जूस आप जानते हैं कि आपकी स्कीन को हाइड़ेट रखता है एंड आपके फेश में एक ग्लोबी देता है तो यह एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिससे आपके जो फेशिल हेर बोतो रिमूव होंगी साथी यह आपके स्कीन में ग्लोबी देगा तो आप इसको पालो आप ढू देगा पर द्कीन में रहां हमें कि नियुक्तिन कूरता है आपके बालों को पने में काफी है तो आपने क्या करना है यह लेना है कच्छा दूद्ध में इसको मिस्कर लेंगे अग इसके बाद जो हमारा लास इंग्रिटिंट है वह है शुगर तो शुगर को तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो यह एक DIY पैक बनके तयार है फ्रेंड सी इतना एफेक्टिव है आप मैं नहीं कहती कि आप इसको दो दिन करिये चार दिन करिये या पार दिन करिये बिल्कुल नहीं इसको कंटिनुसली आपको मंतली करना पड़ेगा में आपको कंटिनुसली इसको लगातार एक महनी तक करना पड़ेगा तब ही आप इसके रिजर्ट देख पाएंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि आपको दो दिन में या चार दिन में रिजर्ट दिख जाएंगे बड़ ड़िफिनिट आप इसको कंटिनुसली एक हफते तक करेंगे तो एक हफते के अंदर ये अंदर आपको रिजर्ट नजर आने लगेंगे तो तरीका क्या है वो भी मैं आपको बता देते हूं रेमेडी आपने देख लिए इसको कैसे बनाना है तो फ्रेंट सिंपल आपने ये बना लेना है और जहां पर भी आपको हेर है जिसे आपको इस पोर्शन में हेर है अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने कभी भी आज तक अ आपकोको अपर लिपकर आते हैं या किसे और तरीके से बैसके विने महगे हैं तो यह वाली चीजे नहीं मतर्य this urine . पर तुमिनेस के तुम से महीं में एक बार या पन्दर दिन में एक बार आप एक बार रिमोगे पको तो उससे बेटर है कि क्यों आप यह रामेडी ट्राइक करें जब आप उसको वहाइने में दोबार करतें। तो इतना तो आप करी सकते हैं, तो यह remedy आपने लेनी है, और आपको जिसे बालों की जो आपकी ग्रोथ है, उसकी अपो जो डिरेक्शन में इसको अप्लाई करना है, आपके बाल नीचे की तरफ इस तरह से हैं, तो आप इसको इस तरह से अप्लाई करेंगे, तो फ्रेंट चल करेंगे, और आपको लगता है की हां भी आपकी जो हेर हैं वो रिमूव हो रहें, तो फ्रेंट सोता है कहा दो को एक पूरी टेक्निक है यह आप जब इसको डेली अपलाई करते हैं तो फर्स टाइम में सेकंड ताइम में भी आपके में कुछ हेर जो आपके रिमूव होंग और हंडेट पसेंट वर्किंग है और इसको ट्राइजरूर करें और इसके बाद मेरे साथ इसके रिजट भी शेयर करें तो चलिए अब बहुत बाते बहुत होगी इसको आपको दिखा देती हूँ अगर मैं अपनी बात करो तो मुझे अपर लिप बहुत जादा नहीं है और मैंने आज तक कभी अपर लिप करवाया भी नहीं मुझे बहुत हलकी है रहे तो मैं आपको भी बोलूँगी कि अगर आपको भी कमें तो मत कराइए लेकिन इस वाले पोर्शिन में अगर देखो मैं आपको प्लाइग例えば रीप कर नहीं है तो तो अगरको जादा है तो आपको करना पड़ेगा ना तो सिंपल आप क्या चते है ऐसे बाहले ढ़ल निचे कि साइड में तो आपने इस तरह से अपलाइगँ करना है जिय तो आपको रिमूफ करे माचन का आपको परे लिइग त निकले तो इस तरह से आपने इसको अप्लाई करना है as you can see that यहां पर भी आपको here है ठीके उसकी बाद में आपने इसको लगा के as it is छोड़ देना है जितने ठीक लियर आप लगाएंगे उतना अच्छा है तो आप इसको इस तरह से लगा के छोड़ दीजिए अगर मैं टाइमिक की बात करूं तो 50-20 मिट के लिए आप इसको छोड़िए जब यह ड्राय हो जाएगा तो आपने क्या करना है इसके ड्राय होने के बाद आपने इस तरह से जैसे मसाज करते हैं इस तरह से मसाज करते हो इसको रिमूब करना है कम से कम आप 30-1 मिनट के लिए 30 सेकंड के लिए 1 मिनट के लिए अपने डेली करना है आप डेली करना है तो आपकी बाले नहीं या कि वो कमशोर हो जाएंगे और अपने आप खतम होने लगे तो अब को हमेशा कहते हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्कीन लोंग Ц BO2 मीअD नतर Ne new Dar Zu चीज चीजे ही जो होती है वह हर सबस्दी है सबस्दी क्रूप कर थे बार बार रमायन कि लेता है जिसने आप आर्डि DOWN चीजा ही आप महीuciónल ही और हंने क्रली ह aan जिसने कमिकल क लिए ए यह वाली remedy आप ट्राय करें तो आपको रिजर्ट ज्यादा अच्छे मिलेंगे तो इस तरह से आप इसको रिमूफ कर लेंगे दैन आप वाश कर लीजिए तो मैं इसको अभी इसी तरह से क्लीन कर लेती हो तो एक बार मी नहीं होगा मैं आपको पहले कह रही हूं लेकिन आपक कि टेंशन ना ले वो सभी को होते हैं लेकिन अगर आपको जादा ही है तो आप इसको ट्राय कीजिए और इसके रिजर्ट 100% वरकिंग है और मेरे साथ शेयर जरूर करिएगा तो फ्रेंड्स यह था मेरा आज का वीडियो एंड बहुत ही इसी एंड एफेक्टिव रमेडी क